हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने lava storm Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम को आप solve कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है, यानी कि साउंड की आवाज़ नहीं आती है या फिर ठीक से नहीं आती, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आता है, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो solve हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है यहाँ पर स्टेटस बार अपने मोबाइल फ़ोन का ये ओपन कर लेना है। देखिए अगर आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पर एक्टिवेट है, ठीक है, तो अपने मोबाइल फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है, ठीक है। और अगर आपके मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो अपने ब्लूटूथ को बंद रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का अगर एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहती है तो इन, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले तो आपको जो है मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम solve हो जाएगी, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स है वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे delete all data factory reset का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम solve हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम solve हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम solve नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है वहाँ पर आपको चले जाना है, सर्विस सेंटर में अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।